Audio Jungle.
अगर आप भी चाहती हैं प्रेगनेंसी तथा बच्चों से जुड़ी हर छोटी से छोटी समस्या का समाधान तो सब्सक्राइब करें हेल्पिंग आई टीवी को और बगल में बेल आइकन को भी दबाएँ, ताकि मैं जो भी video hello friends, welcome back to you helping eye TV. Friends, pregnancy का समय बहुत ही देखभाल का समय होता है। वैसे तो प्रेगनेंसी का सफ़र बड़े ही आराम से कट जाता है, लेकिन जैसे ही नॉर्मल डिलीवरी का समय आने लगता है, यानी नौवां महीना शुरू होने लगता है, तो मन में कई प्रकार की विचार स्टार्ट हो जाते हैं कि कब प्रसव दर्द होगा और कब डिलीवरी होगी। कई बार ऐसी स्थिति आ जाती है कि काफ़ी समय हो जाता है, यानी नौ महीने हो जाते हैं, फिर भी दर्द नहीं उठता है। तो इसका क्या कारण है, आज के वीडियो में हम कुछ इसी विषय पर बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। आमतौर पर शिशु का जन्म चालीसवें हफ्ते तक हो जाता है, लेकिन कई बार देखा गया है कि चालीसवें हफ्ते होने पर भी दर्द शुरू नहीं होता है। आखिर क्यों प्रसव दर्द में इतनी देरी हो जाती है, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। तो चलिए जानते हैं इसका कारण। डिलीवरी अधिकतर जो महिलाएं पहली बार मां बन रही होती हैं उनमें ये समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर आपकी पहली डिलीवरी में समय से दर्द हुआ है तो दूसरी डिलीवरी में भी समय से दर्द होने के चांस ज़्यादा बन जाते हैं। आपकी पहली डिलीवरी में प्रसव देरी से हुआ है तो भी आपकी दूसरी डिलीवरी में प्रसव दर्द देरी से शुरू होने के चांस ज़्यादा बन जाते हैं। अगर आपके जन्म के समय भी प्रसव दर्द में देरी हुई थी तो भी आपके प्रसव में देरी हो सकती है। यदि गर्भ में बच्चे की स्थिति गलत हो तो भी यह प्रसव में देरी का कारण बन सकता है। मोटापा भी प्रसव में देरी का एक कारण बन जाता है। अगर आपको पीरियड की सही तारीख मालूम ना हो तो भी प्रसव में देरी का कारण यह कहलाता है। नोट, प्रसव में देरी का मतलब होता है कि प्रसव दर्द आपको बहुत देर से शुरू होगा, लेकिन ज़्यादा देर तक इंतज़ार करना सही नहीं है। चालीसवें हफ्ते के बाद रुकने पर शिशु के गर्भ में ही पॉटी करने या गर्भनाल लपेटने या इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है, जो शिशु की जान पर खतरा पैदा कर सकता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.